So hello guys, this is your question number 18 from the series. अब ये क्वेश्चन इसलिए इंक्लूड किया गया है क्योंकि फर्स्ट टाइम आपने यहाँ पे मॉड्यूलस का साइन देखा है, तो मॉड्यूलस से कंफ्यूज नहीं होना है। एक्चुअली में रूल तो हमारा सेम है, आपने पहले भी ऐसा कई बार क्वेश्चन किया गया है लेस देन और इक्वल टू वाला। तो इन क्वेश्चंस में आप या तो इस मॉड एक्स को इज इक्वल्स टू बी दिखा सकते हैं और या आप इस मॉड ए को यहाँ पे बिल्कुल लेस देन दिखा देंगे बी के। अगर आप इनमें से कोई भी एक कंडीशन को सेटिस्फाई कर देते हैं तो सारे रिलेशंस अपने आप reflexive, symmetric, transitive बन जाएंगे as per the scenarios. Okay, so सबसे पहले बात चलती है हमारे reflexive की। तो reflexive में तो अब आप लोगों को आइडिया लग ही गया है कि ए और ए को ही उस रिलेशन में होना चाहिए। अब मैं आपसे बोलूं मॉड से जो भी वैल्यू निकलता है वो पॉजिटिव वैल्यू निकलता है, ठीक है। तो अगर मैंने यहाँ पे बाई चांस डाला मॉड के अंदर टू, तो बाहर भी आंसर क्या निकल के आ जाएगा आपका टू। यहाँ तक कोई टेंशन। अगर मैंने आपका आंसर यहाँ पे डाला माइनस का टू, तो आंसर जो बाहर निकल के आएगा वो आएगा आपका टू, ठीक है। तो अब मुझे ये बताइए आप लोग, बड़ा सिंपल सा थ्योरी है इसका कि ये आपके अकॉर्डिंगली symmetric, reflexive या transitive बनेगा या नहीं बनेगा। तो सबसे पहले तो यार इस फिफ्थ वाले को ही डिस्कस कर लीजिए। आपके हिसाब से अगर आप इसको ढंग से देखें तो क्या ये reflexive बन रहा है? ये reflexive सर नहीं बन रहा है, क्योंकि जब आपने यहाँ पे देखो, आपको ना कोई भी real number पुट करना है, कोई भी real number पुट करना है, तो यहाँ पे जब आपने इसको माइनस टू डाला, जब आपने इसको माइनस टू डाला तो आपने देखा माइनस टू को डालने से माइनस टू ही आइडियली निकलना चाहिए, ठीक है, ऐसा ही रूल है। लेकिन टू को डालने से और माइनस टू को डालने से मतलब एक जैसा वैल्यू आना चाहिए ना। यहाँ से यहाँ टू है तो ये भी टू है, ये माइनस टू है तो यहाँ पे भी माइनस टू निकलना चाहिए था, ठीक है। तो पहला लॉजिक तो हमारा यहाँ पे यही ख़त्म हो गया। दूसरा, अगर आप देखो माइनस टू की जो वैल्यू है, अगर मैंने यहाँ माइनस टू डाला तो क्या वो माइनस टू से छोटा होगा, ठीक है। तो लॉजिक के अकॉर्डिंगली अगर सेकंड वाला भी फुलफिल होगा तब भी चलेगा, लेकिन ये तो टू बन जाएगा और टू मेरा माइनस टू से छोटा नहीं होता बल्कि एक बड़ा नंबर होता है। तो in both the cases you will realise कि आपका ये जो है ये reflexive नहीं बन पा रहा है, तो ये reflexive नहीं हो पाएगा। Got it?
वहीं पे अगर आप symmetric ले चलें, symmetric ले मैं बाई चांस यहाँ पे ले लूँ कोई वैल्यू टू और थ्री, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे इसको टू डालूं तो डेफिनेटली टू से बड़ा थ्री है, लेकिन इसका जो रिवर्स है यानी थ्री और टू, क्या वो इस रिलेशन में होंगे? वो इस रिलेशन में नहीं होंगे, क्योंकि जो मॉड थ्री होता है वो अगर मैं यहाँ लेस देन टू लिख रहा हूँ then the statement is false, तो ये symmetric तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब चेक करते हैं क्या ये transitive बनेगा या नहीं बनेगा। ये एक और सिनेरियो है। अगर आपके पास ए बी किसी रिलेशन में होता है, अगर आपके पास बी सी भी किसी रिलेशन में होता है, तो डेफिनेटली आपके पास सी ए को भी उस रिलेशन में होना चाहिए, सॉरी ए सी को भी उस रिलेशन में होना चाहिए। That is the rule, है ना, यही रूल है हमारा। तो अगर यही हमारा रूल है तो अब हम चेक करते हैं यहाँ पे होने क्या जा रहा है। अब आप इसको देखो तो ये transitive हमेशा हमेशा के लिए बनेगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, बिल्कुल बनेगा। क्यों नहीं बनेगा यार, बिल्कुल बनना चाहिए। आप यहाँ से मॉड हटा भी दें तो देखो ये हमेशा transitive बनता है। पहले तो इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान रखिएगा। आप कोई भी एग्जाम्पल ले लीजिए, अगर मैंने बोला टू, मॉड के अंदर है टू और बी को ले लिया मैंने थ्री, तो थ्री टू से बड़ा होता है। अगर इस रिलेशन में फिर मैंने मॉड को डाला यहाँ पे थ्री के अंदर और मैंने बोला ये फोर है, तो थ्री से बड़ा फोर होता ही होता है। तो डेफिनेटली ए और सी को भी रिलेशन को होना पड़ेगा। तो अगर मैंने यहाँ टू डाला तो डेफिनेटली टू से तो फोर बड़ा होता ही होता है। तो इसका मतलब ये है transitive में तो ये question is always always a true case. तो यहाँ पे ये क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ हमारा transitive ही बन पाया और ये reflexive भी नहीं बन पाया, ये आप ढंग से समझिएगा, ठीक है। अगर आपको reflexive का और डाउट होता है तो मैं आपके कॉन्सेप्ट के लिए एक चीज़ यहाँ पे और क्लियर कर देता हूँ। जब भी कभी आप मॉड को रिमूव करते हैं इक्वल टू के साइन में, तो दूसरी साइड हो जाता है प्लस का बी बी और माइनस का बी बी, ठीक है। तो यहाँ से भी आप पता कर सकते हो कि ये एनी how आपका वैसे भी इक्वल नहीं होगा, क्योंकि अगर इन दोनों में ए और ए डालोगे तो ये तो सेंस बन रहा है, लेकिन यहाँ ए और माइनस ए कभी इक्वल नहीं हो सकता। तो इस लॉजिक से भी आपको पता चल जाएगा कि इसने reflexive तो कभी बनना ही नहीं था। तो प्लीज़ याद रखना मॉड वाले केस में सिर्फ transitive ही बनता है। होपफुली समझ में आ गया होगा।